हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही यूनीक और यमी रेसिपी जिसका नाम है फ्रूट क्रीम सलाग आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें आपने वैसे बहुत सारे fruit salad की रेसिपी देखी होगी लेकिन इस रेसिपी को जरूर देखें ये कुछ अलगी अंदाज में बनाया गया है हमारे यहां खास कर हुली के मौके पर जरूर बनाये जाता है ये बहुत ही स्वादिस्त लगता है और इसकी तारीफ महमान जरूर करते हैं तो आप इस रेसिपी को इस खोली जरूर ट्राई करें उचलिए सुरू करते हैं देख लेते हैं तो 100 गणाम यहाँ पे हमने अंगूर लिया है दो नारंगी, दो सेव और 4-5 पके हुए के लिए स्वाद के अनुसार चीनी, फ्रेस मलाई, फ्रेस ब्रेड और दूद इसमें कितनी मात्रा में क्या जाएगा ये मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी तो आप वीडियो में बने रहे और इस रेसेपी को जरूर देखे तो यहाँ हमने सबसे पहले सभी फलो को अच्छी तरह से धो लिया है अब इसकी हम कटिंग करेंगे तो यहाँ पे हमने अंगूर को इस तरह से दो फाग में करेंगे और इसी तरह से सभी यंगूर को काट लिए और एक बड़े से मिक्सिंग वौल में डालेंगे फिर हम नारंगी लेंगे उसे भी छील लेंगे और फिर उसके पल्प को यूज करेंगे उपर से भी उसके छीलके को हटा देंगे और बीज को व्धी इक भी नरहें इस बात का ख् दूद हमने यहां पर नॉर्मल कप से थोड़ा जादा लिया है अगर ग्राम से कहें तो 500 ग्राम लगभग दूद लगें और इसकी पहचान एक और है कि जितने फ्रूट्स कटे हुए हैं वो दूद के अंदर डूब जाएं जैसा कि आप विडियो देख रहे हैं अभी हमने य कप और दूद आड़ करें यह देखें सारे फूर्स दूद के अंदर चले गए हैं यही मात्रा में दूद जाएगा न जादा नकम नहीं तो पतले हो सकते हैं आपके फूर्ट्स लाग अब हम इसमें आड़ करेंगे फ्रेस ब्रेट यहां पे हमने इतने में छे ब्रेट का इस्तिमाल किया है अगर आपको थोड़ा पतला लगता हो तो आप एक दो ब्रेट जादा भी डाल सकते हैं नहीं तो इतने मात्रा के यह छे ब्रेट काफी हैं अगर आप जादा फल से बना रहे हैं तो सभी चीजों की क्वांटिटी बढ़ा देंगे ब्रेट दूद क्रीम चीनी की और इस तरह से ब्रेट को चूड करके डालेंगे जितना बारी की हो सके उतना बारी की चूड करके डालेंगे अब एट करेंगे चीनी तो चीनी अपने स्वात के अनुसार से कम या जादा भी कर सकते हैं हमने यहां पे 5-6 चमज बिलाया है जो चीनी नहीं खाते हैं जिने नहीं खाना है वो बिनाचीनी के भी बना सकते हैं बिनाचीनी के भी यह काफी यमी लगता है अब इसमें फाइनली एड करेंगे क्रीम तो यहां हमने अमूल का फ्रेस क्रीम यूज किया है जो लगभग 200 ml है यहां मैं बताना भूल गई थी दूद को आप बॉयल करके ठ फ्रीज में रखेंगे और फिर ठंडा ठंडा सर्प करेंगे तो यह लीजिए मेरा फ्रूट सलाथ बनकर त्यार हो चुका काफी यमी और डिलिसियस आप इसे फ्रीज में रखके दो दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं तो आप इस रेसिपी को बनाईए खाईए और अपने अहिन सेस्ती हो जिस्तोके व्यम झालाए बनाए जिया प्योड़ारा कर एक सी यमीफी को दो गया हूँ तो देमाने प्रके यह लिद्वोन निकार रख़ूम रखके बनाइए क्पासी के लाखआए हो यह जोर ब Nat CT कर दो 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 दी प्र्ट कर दो दो